शिक्षा सर्वोपरि है, अन्नदाता इसको भली भांति समझता है, इसलिए बच्चे बुजुर्गों के लिए बेहतर शिक्षा की व्यवस्था कर रहा है। किसान अब स्कूल भी चलाएंगे। पाठ्यक्रम को लेकर लगभग चीजें तय हो गई हैं। नए जमाने के हिसाब से प्रोजेक्टर बेस्ड भी होगा। सरकार के सामने अपनी मांग लेकर डटे किसान ने अब अपनी मंशा जाहिर कर दी है। किसानों ने दिल्ली-मेरठ एक्सप्रेसवे पर पहले तो गांव बसाया, अब आंदोलन के लंबे चलने के आसार को देखते हुए अगले दो-तीन दिनों में स्कूल खोल रहे हैं। क्या होगी इस स्कूल की खासियत, चलिए अब वो भी बताए देते हैं। स्कूल के विद्यार्थी पाँच साल के बच्चे से लेकर सौ साल तक के बुजुर्ग भी होंगे। इन्हें मुख्य रूप से शिक्षा और उनके अधिकार के पाठ पढ़ाए जाएंगे। बाकायदा पाठ्यक्रम भी बनाया गया है। बच्चों की पढ़ाई के लिए प्रोजेक्टर लगाया जा रहा है। बुजुर्गों को देशभक्तों की डॉक्यूमेंट्री दिखाई जाएगी। सभी में संविधान की समझ विकसित की जाएगी ताकि वो नागरिक अधिकारों को लेकर शिक्षित हो सकें। प्रोग्राम को ek din ek pradesh का नाम दिया गया है। मिनी स्कूल में सभी केरल, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, महाराष्ट्र, कर्नाटक, हरियाणा, पंजाब समेत तमाम राज्यों की संस्कृति को बताया जाएगा। इसके लिए संबंधित राज्यों के विशेषज्ञों से किसानों ने, किसान नेताओं ने संपर्क भी किया है। जल्द ही इस कार्यक्रम को शुरू किया जाएगा, जबकि लोगों के पढ़ने के लिए पंजाबी, हिंदी, अंग्रेजी और अन्य भाषाओं की किताबें मंगाई जा रही हैं। दिल्ली एक्सप्रेस वे पर सौ लोगों के बैठने के लिए एक मिनी स्कूल बनाया है। बारिश के मौसम को देखते हुए इस पंडाल को वाटरप्रूफ बनाया है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि मिनी स्कूल में बुजुर्ग जहां हॉर्टिकल्चर और एग्रीकल्चर के अलावा संविधान में अपने अधिकारों के बारे में जानेंगे, वहीं बच्चों को कलर बुक के साथ इतिहास की किताबें पढ़ाई जाएंगी। युवाओं को अपना भविष्य बनाने में किन-किन योजनाओं की जरूरत होगी या उन्हें खेती में किन सरकारी स्कीम से राहत मिलेगी, इसके बारे में भी बताया जाएगा। satta vimarsh ब्यूरो की रिपोर्ट।